Okay, so hello students, welcome back to Target GPAT. So students, आज की इस video में मेनली हम बात करने वाले हैं pharmacology के important topics के based on the question asked in previous years. ठीक है, तो मतलब पिछले सालों में अगर प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर को एनालिसिस करके जो जो important topics हैं, मतलब जिनसे सबसे ज़्यादा क्वेश्चन पूछे गए हैं, उन टॉपिक्स में इसमें बताने वाला हूँ। Okay student, okay so students, इस video में हम देखने वाले हैं कि पिछले प्रीवियस ईयर्स में pharmacology के किस टॉपिक से कितने क्वेश्चन और किस किस साल में पूछे गए हैं। ठीक है, तो इस video में हम देखने वाले हैं कि पिछले 14 साल की अगर हम बात करें, 2010 से लेके अभी 2023 तक जो भी 14 जो एग्जाम हुए थे, 14 एग्जाम में pharmacology के हर एक टॉपिक से कितने कितने क्वेश्चन आए हैं वो, और कौन कौन सी मतलब कितने कितने क्वेश्चंस आए हैं वो हम इस video में देखने वाले हैं। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले अगर हम बात करेंगे यहाँ पर टॉपिक वाइज, आप यहाँ पर देख सकते हैं मैंने एक टेबल बनाई है, आपको यहाँ पर दिखाई दे रही होगी। तो इस टेबल में सबसे पहले जो इसमें सिलेबस दिया हो वो केडीटी के अकॉर्डिंग मैंने इसमें अरेंज किए हुए हैं और इसमें क्वेश्चन मैंने निकाले पिछले 14 साल के क्वेश्चन पेपर्स को एनालिसिस करके, उनको एनालाइज करने के बाद। तो सबसे पहले अगर हम बात करेंगे जनरल pharmacology में, तो इसमें पिछले 14 सालों में अब तक टोटल 30 क्वेश्चन इसमें पूछे गए हैं। ठीक है, इन 14 सालों में से 11 साल में इनसे क्वेश्चन आए हैं। अगर एवरेज हम देखें तो 3 क्वेश्चन इसमें हर साल पूछे गए हैं। पिछले 14 साल के अंदर अगर 11 साल में ये क्वेश्चन इसमें पूछे हैं तो 3 क्वेश्चन इसमें हर बार आए हैं। ठीक है, तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है स्टूडेंट्स, 30 क्वेश्चन अभी तक इसमें पिछले 14 साल में पूछ लिए गए हैं। ठीक है, तो इसके बाद बात करेंगे हम दूसरा drug acting on autonomic nervous system. So students, ये video मैंने इसलिए बनाई है कि इस video के जब आप देखोगे एट the end आपको ये पता लग जाएगा कि pharmacology का हमारा जो इतना बड़ा सिलेबस है, वास्ट सिलेबस, इसमें कौन सा टॉपिक हमारे लिए ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, कौन सा टॉपिक ज़्यादा हमारा GPAT के लिए वो रखता है वेटेज, कौन सा इतना इम्पोर्टेंट नहीं है जिस पे हम ज़्यादा अपना टाइम जो है कि स्पेंड ना करें, और किस पे हमको सबसे ज़्यादा टाइम और अच्छे से प्रिपेयर करना है। तो मेरा इसके पीछे यही मकसद है कि आपको ये पता लग जाए कि pharmacology के कौन कौन से टॉपिक्स इंपॉर्टेंट है। ठीक है, तो ये जो सेकंड टॉपिक है हमारा drug acting and autonomic nervous system, इससे भी 25 क्वेश्चन अभी तक पूछे जा चुके हैं पिछले 14 सालों में, जिसमें 12 साल इसमें क्वेश्चन आए। अब स्टूडेंट्स आपके मन में क्वेश्चन आ रहा होगा कि वो 30 क्वेश्चन कौन से हैं और कौन कौन सी 12 साल है जिसमें ये क्वेश्चन पूछा गया था और कौन सी दो ऐसी साल है यहाँ पर इस टॉपिक से क्वेश्चन नहीं आया। तो इसके लिए स्टूडेंट्स मैं आपको बताना चाहूँगा कि Target GPAT जो कि हमने जब एनालिसिस करी और देखा कि pharmacology के कौन से टॉपिक से किस साल में कितने क्वेश्चन आए, तो उसको हमने एक बुक का फॉर्म दे दिया। ठीक है, तो हमने इसके लिए एक कॉम्प्रिहेंसिव बुक बना दी जिसमें आपको ये हमारी बुक है, आप देख सकते हैं। इस फार्माकोलॉजी की प्रीवियस ईयर GPAT MCQs की बुक में आपको क्या मिलने वाले है स्टूडेंट्स, इसमें हर एक टॉपिक वाइज फार्माकोलॉजी के जितने भी टॉपिक है यहाँ पर कंटेंट में आप देख पा रहे होंगे, जितने भी टॉपिक हैं हमारे जनरल फार्माकोलॉजी से लेके विटामिन वैक्सीन तक, इसके हर एक साल हर टॉपिक से कितने कितने क्वेश्चन आए। जैसे कि फॉर एग्जांपल यहाँ पर देख सकते हो जनरल फार्माकोलॉजी, तो जनरल फार्माकोलॉजी की अगर हम इस लिस्ट में अगर देखें तो यहाँ से हमारे कितने क्वेश्चन पूछे गए हैं जनरल फार्माकोलॉजी से हमारी, इसमें हमने 30 क्वेश्चन आपको बताए हैं कि 30 क्वेश्चन पिछले 11 सालों में आए हैं। ठीक है, तो वो कौन कौन सी साल है स्टूडेंट्स, वो है 2011 में एक क्वेश्चन था, 2012 में 3 क्वेश्चन थे, 4 2015 में थे, 2014 में कोई क्वेश्चन नहीं था। तो इस तरीके से इसमें सारे हमने कवर किए हैं ईयर वाइज। ईयर वाइज इसमें कौन से साल में कौन सा क्वेश्चन आया है, है ना, कितने क्वेश्चन आए हैं, उसके बाद एट the end हमने उस टॉपिक की आंसर की भी विद आंसर दी है इस बुक में। ठीक है, तो स्टूडेंट्स इसी तरीके से हमने सारे टॉपिक्स इसमें कवर किए हुए हैं। Drug acting on autonomic nervous system, इसमें हमारे कितने 25 क्वेश्चन थे, तो वे 25 क्वेश्चन आपको ये मिल जाएंगे ईयर वाइज, ये उसकी आंसर की है। ठीक है, तो ये बुक अगर आप चाहते हो कि ये वाली बुक आप <clears throat> अपनी प्रिपरेशन में प्रेफर करना चाहते हो फॉर प्रिपरेशन ऑफ फार्माकोलॉजी, तो इसके लिए आपको स्टूडेंट्स कुछ नहीं करना, आपको प्ले स्टोर पर जाना है, वहाँ से आपको Target GPAT ऐप इंस्टॉल करना है। ऐप इंस्टॉल जब करोगे उस पर रजिस्ट्रेशन करने के बाद आपको जो है कि वहाँ पर स्टोर वाले सेक्शन में आपको ये बुक मिल जाएगी, तो आप वहाँ से लेकर यहाँ से उसको ले सकते, परचेस कर सकते। स्टूडेंट्स इसकी बहुत ही कम कॉस्ट है अभी फर्स्ट 50 स्टूडेंट्स के लिए, ये कॉस्ट अभी मात्र इसकी 49 रुपीज़ है। तो आप अभी अगर जाकर परचेस करते हो तो ये आपको 49 में मिलने वाली है। इसके बाद इसकी प्राइस हम बढ़ा देंगे 50 स्टूडेंट्स कंप्लीट होने के बाद। तो आप जल्दी से अगर आपको चाहिए तो जाकर फर्स्ट 50 स्टूडेंट का जो बेनिफिट है आप उसको ले सकते हैं। ठीक है, तो चलिए ये तो बात हो गई हमारी कि डिटेल में हमको कहाँ देखने को मिलेगा। चलिए अब ओवरव्यू इसी तरह देख लेते हैं। ऑटोकॉइड एंड रिलेटेड ड्रग्स की बात करें तो इससे ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है। 35 क्वेश्चन इससे पूछे गए हैं, 13 साल में इस क्वेश्चन आए हैं, 14 में से एक साल कोई नहीं पूछे। अगर एवरेज देखें तो हर साल इसमें 3 क्वेश्चन पूछे जाते हैं। Respiratory system drug, respiratory system drug की बात करें तो इससे अभी तक 14 सालों में मात्र 10 क्वेश्चन आए हैं और 7 साल तक क्वेश्चन पूछे हैं, मतलब 14 सालों में सिर्फ 7 साल में इसके क्वेश्चन आए हैं और 10 ही क्वेश्चन आए। तो हम एक तरीके से बोल सकते हैं कि ये इतना ज़्यादा इम्पोर्टेंट नहीं है जिसपे कि हम ज़्यादा हमारा टाइम वेस्ट करें या फिर स्पेंड करें, जो भी आप बोल सकते हो। तो compare to respiratory system drugs की जगह पर हम इन टॉपिक्स पर अगर ज़्यादा फोकस करते हैं जिनसे ज़्यादा ज़्यादा क्वेश्चन आए तो हमारे GPAT का जो है कि प्रिपरेशन ज़्यादा बेटर रहेगी। ठीक है, मेरा कहने का ये मतलब नहीं है कि आपको रेस्पिरेटरी सिस्टम ड्रग्स पे को पढ़ना ही नहीं है, क्वेश्चन उससे आते हैं, बट हम इसको एक सेकंड चॉइस पे रख सकते हैं कि अगर हम इसको नॉर्मल पढ़ लेंगे और अगर बाद में टाइम मिला तो इसको थोड़ा अच्छे से कर लेंगे, अदरवाइज जो इंपॉर्टेंट है उन पर ज़्यादा फोकस करना है। फॉर एग्जाम्पल अब हम देख सकते हैं second one is that is hormone related drugs.
Hormone related drug से आप देख सकते हैं 49 क्वेश्चन आए हैं, जिसमें 26 तो ओनली वन डायबिटीज से पूछे गए थे, ठीक है। वो आपको बुक में देखने को मिल जाएगा कि मैंने इसको बुक के अंदर हार्मोन रिलेटेड ड्रग्स में डायबिटीज का सेक्शन अलग रखा है, जिसमें डायबिटीज से अलग ही क्वेश्चन रखे हैं, जिसमें कितने क्या पूछे गए हैं, ठीक है। तो total 49 question hormone related drugs से अभी तक आए हैं, 13 बार ये क्वेश्चन 13 सालों में इसमें क्वेश्चन आए हैं। एवरेज क्वेश्चन अगर मान के चले तो हार्मोन रिलेटेड ड्रग्स से 4 क्वेश्चन हर साल आते हैं, ठीक है। तो ये 49 क्वेश्चन अगर कौन से आप चाहते हो तो आप बुक को जाकर परचेस कर सकते हैं, ठीक है। वो आपको PDF form में मिलेगी। आपको ऑफलाइन अगर चाहोगे कि आपको जो है कि हार्ड कॉपी उसकी मिले तो वो अभी अवेलेबल नहीं है, उसको टाइम लगेगा आने में, तो अभी आप सॉफ्ट कॉपी अभी ऐप पर आप एक्सेस कर सकते हैं, ठीक है स्टूडेंट। तो ये हो गई हार्मोन रिलेटेड ड्रग्स से 49 क्वेश्चन थे हमारे 49। बात करेंगे next drug acting on peripheral nervous system. Drug acting on PNS में ये इसमें देख सकते हैं स्टूडेंट्स 15 क्वेश्चन इसमें पूछे हैं 8 सालों में, ठीक है। 14 सालों में से 8 साल क्वेश्चन आए हैं, 15 आए हैं टोटल, एवरेज 2 का मान के चलते हैं। तो ये भी कोई बोल सकते हैं कि इतना ज़्यादा मोस्ट इंपॉर्टेंट नहीं है, ओनली 15 क्वेश्चन इससे आए हैं, ठीक है। नेक्स्ट बात करेंगे drug acting on central nervous system. तो इससे आप देख सकते हैं student drug acting on central nervous system 56 question इससे पूछे गए हैं, 56 क्वेश्चन, समझ रहे हो आप। 14 सालों में, 14 के 14 सालों में इससे क्वेश्चन एवरी ईयर आए हैं और हर साल इससे 4 क्वेश्चन पूछे ही गए हैं। 2010 से लेकर 2023 तक अभी तक drug acting on central nervous system आप देख सकते हैं इतने ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपके लिए आने वाली प्रिपरेशन के लिए कि इसमें हर एक साल 4 क्वेश्चन तो मिनिमम आते हैं। किसी साल इसमें ज़्यादा भी पूछ लिए गए होंगे, ठीक है, किसी साल कम, तो अगर एवरेज की अगर बात करें तो 4 क्वेश्चन तो मिनिमम रहते हैं इसमें, ठीक है। अगली बात करेंगे कार्डियोवैस्कुलर सिस्टम की ड्रग्स की। तो कार्डियोवैस्कुलर ड्रग्स में आप देख सकते हो 48 क्वेश्चन इसमें अभी तक आए हैं 14 सालों में, 14 के 14 साल ही में इसमें क्वेश्चन आए हैं। एवरेज क्वेश्चन की बात करें तो 3 क्वेश्चन हर साल इसमें पूछे जाते हैं कार्डियोवैस्कुलर ड्रग्स के लिए। तो इस पे और कार्डियोवैस्कुलर ड्रग्स हुआ आपका CNS वाला, इस पार्ट को आपको 100% प्रिपेयर करना है अगर आपको इसमें GPAT में फार्माकोलॉजी का सेक्शन अगर आपको स्ट्रॉन्ग करना है तो इनको आपको बिल्कुल नहीं छोड़ना। कार्डियोवैस्कुलर हुआ, आप एक बार को रेस्पिरेटरी सिस्टम और दूसरा जो हमारा CPNS को आप थोड़ा छोड़ सकते हैं, ठीक है, बाकी इनको नहीं छोड़ना। ड्रग एक्टिंग ऑन किडनी ये भी कोई ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, मात्र 13 क्वेश्चन इसमें आए हैं 9 सालों में, एवरेज मान के चले तो एक या 1.5 का एवरेज रहेगा इसका, ठीक है। तो ड्रग एक्टिंग और किडनी इंपॉर्टेंट है वैसे, बट इतना भी नहीं, ठीक है, इनके कंपेरिजन में। अगली बात करते हैं drug affecting blood and blood formation, blood and फॉर्मेशन, ये भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है स्टूडेंट। 36 क्वेश्चन इसमें पूछे गए हैं, 14 साल में से 13 साल इसमें क्वेश्चन आए हैं। एवरेज अगर मान के चलो तो 3 क्वेश्चन इससे हर साल पूछे जाते हैं। ठीक है, अगली बात करेंगे गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल ड्रग्स। तो इसको हम कोई ज़्यादा खास इंपॉर्टेंट नहीं मानेंगे। 13 क्वेश्चन इसमें आए हैं, 8 साल आए हैं। ठीक है, 2 क्वेश्चन का एवरेज रहेगा, वो भी ओनली 8 साल के लिए, तो हम इसको एक ही मान सकते हैं। 14 का हाफ रहा, आधे सालों में आया है, मतलब ऐसा भी नहीं एवरी ईयर आता तो फिर अभी हम मान लेते, और अभी तक ओनली 13 क्वेश्चन ही पूछे गए हैं 14 सालों में, तो इसको हम कोई इतना ज़्यादा तवज्जो नहीं देंगे। एंटी माइक्रोबियल ड्रग की बात करेंगे तो 96 क्वेश्चन इसमें टोटल आए हैं। एंटी माइक्रोबियल एक बहुत बड़ा सेक्शन है। आप केडीटी की फार्माकोलॉजी देखो, जिसके अंदर हमारी anti tubercular, anti malarial, antiviral, anthelmintic और ये सारे टॉपिक्स आते हैं, तो उन सबका ओवरऑल हमारे 96 क्वेश्चन आए हैं। बुक के अंदर स्टूडेंट्स ये आपको सेपरेट मिलने वाले हैं कि एंटी माइक्रोबियल से कितने क्वेश्चन रहे हैं, एंटी मलेरियल से कितने रहे हैं, उसके अलावा एंटीवायरल से कितने रहे हैं, तो ये आपको बुक में सेपरेट मिलेंगे ईयर वाइज। यहाँ पर मैंने टोटल कंबाइन करके आपको बताया कि इस जो टॉपिक है हमारा, इससे 96 क्वेश्चन टोटल रहे हैं। ठीक है, 14 सालों के 14 साल ही क्वेश्चन आते हैं इससे। एंटी माइक्रोबियल से बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ज़रा भी स्किप नहीं करना। एवरेज अगर देखते चले तो 7 क्वेश्चन एवरी ईयर इसका एवरेज है, 7 क्वेश्चन पर ईयर, बहुत ही ज़्यादा। एक सात चौका 28, समझ रहे हो, 30 28 को नंबर का एक ही टॉपिक अगर मान के चलो एंटी माइक्रोबियल है। ठीक है, अगली बात करेंगे 28 नंबर का, मतलब ये सिर्फ और सिर्फ एंटी माइक्रोबियल से पूछा जाता है। अगली बात करेंगे कीमोथेरेपी की। Chemotherapy of neoplastic disease बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ये भी 31 क्वेश्चन आए हैं, 14 के 14 सालों में आए हैं। एवरेज क्वेश्चन की बात करें तो 2 क्वेश्चन हर साल इससे पूछे जाते हैं, तो एंटी कैंसर को भी आपको अच्छे से प्रिपेयर करना है। मिसलेनियस ड्रग्स की बात करें, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसके अंदर भी काफ़ी सब टॉपिक्स हैं, जैसे विटामिन है, इम्यूनोसप्रेसेंट्स है, तो उनकी भी बुक में हमने टॉपिक वाइज डिफ्रेंशिएट किए हैं, है ना। 9 सालों में इससे क्वेश्चन आए हैं, 5 का एवरेज मान के चलते 4 का, तो ये भी इंपॉर्टेंट है। मिसलेनियस ड्रग्स आपको छोड़ना नहीं है। तो ये स्टूडेंट्स ओवरऑल फार्माकोलॉजी की चार्ट है, ये आप देख सकते हो एवरी ईयर कितने क्या क्या क्वेश्चन आए हैं। तो स्टूडेंट्स ये जो अगर आपको इसका ये चार्ट का पीडीएफ चाहिए, इस टेबल को चाहिए, तो आपको ये बुक के साथ फ्री मिलने वाला है। आप ऐप पर जाओगे, वहाँ पर आप जब रजिस्टर करोगे तो कोर्स में आपका ये वहीं पर ऑलरेडी बुक के साथ है, तो आप वहाँ पर इसको एक्सेस कर पाओगे। ठीक है, और साथ में बुक भी एक्सेस कर पाओगे। सो स्टूडेंट्स उम्मीद है आपको इससे बहुत ज़्यादा हेल्प हुई होगी ये समझने के लिए कि फार्माकोलॉजी के कौन सा टॉपिक GPAT के लिए इंपॉर्टेंट है, कौन सा इतना ज़्यादा नहीं है। और क्वेश्चन आपको चाहिए तो आप बुक को प्रेफर करिए, बहुत अच्छी बुक है, काफ़ी ज़्यादा स्टूडेंट्स इसको अभी तक परचेस कर चुके हैं। ये क्वेश्चन इसका ऑफर मैंने जब लॉन्च करी थी तो 50 स्टूडेंट्स के लिए लगाया था, वो कंप्लीट हो गया, लेकिन उसके बाद डिमांड बढ़ने के लिए इसकी 50 और बढ़ा दिए मैंने स्टूडेंट्स, तो इस वजह से आप जल्दी से जाके इसका फ़ायदा उठाइए।